नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है सत्येंद्र और आज spoken English course की हमारी तीसरी क्लास है। वेल, पिछली दो क्लासेस में हमने देखा कि इंग्लिश बोलने के लिए सबसे ज़रूरी क्या है, वर्ब। तो हमें पता होना चाहिए कि कोई भी एक्शन जिसकी हम बात करेंगे उसका इंग्लिश मीनिंग क्या है। वेल, दोस्तों, आप जो भी इंग्लिश सीखना चाहते हैं, अगर आपको ये 30 verbs नहीं आती तो मैं लिख के दे सकता हूं कि आप इंग्लिश बोलना कभी भी नहीं सीख पाएंगे। वेल, वैसे तो verbs की कोई गिनती नहीं है, डिक्शनरी आप उठाएंगे तो आपको लाखों वर्ड्स मिल जाएंगे, लेकिन जब हम इन एक्शन वर्ड्स की बात करते हैं तो जो भी इंग्लिश बोलना चाहता है, जो इंग्लिश सीखना चाहता है, शुरुआत करना चाहता है, इन वर्ड्स के बिना आप इंग्लिश कभी भी नहीं सीख पाएंगे, क्योंकि इंग्लिश सीखने के लिए आपको शुरुआत में बहुत छोटे-छोटे सेंटेंसेस बनाने पड़ेंगे जो कि हम अगली क्लासेस में सीखेंगे। तो उससे पहले सिर्फ आप याद कर लीजिए ये 30 कॉमन वर्ड्स। वेल, आज मैंने इन 30 verbs को अच्छे से डिफाइन किया है, इनका वर्ड मीनिंग लिखा है और इनका प्रेजेंट फॉर्म जो कि प्रेजेंट टेंस में यूज होगा, पास्ट टेंस में जो यूज होगा आपका सेकंड फॉर्म, और पास्ट पार्टिसिपल जो आपका पार्टिसिपल जब हम परफेक्ट टेंस बनाएंगे उसमें यूज होगा। तो दोस्तों, जैसा आप देख सकते हैं कि 30 कॉमन verbs ये हमारी एक्शन verbs हैं। तो अगर मैं बात करूं गो वेंट गोन, गो मतलब जाना, वेंट पास्ट टेंस में गया, गोन हम यूज करेंगे परफेक्ट के साथ या हमारा पैसिव फॉर्म में। Now write wrote written, play played played, read read, इसको हम कैसे प्रोनाउंस करेंगे दोस्तों, read, read read read, learn learnt learnt. Well दोस्तों, आपने देखा है कि मैंने दोनों लिखे हैं यहाँ पे, लर्नट भी लिखा है और लर्नट भी लिखा है। वेल, इसका सिर्फ एक ही रीज़न है कि ये जो हमारा लर्नट है ये हमारी है मॉडर्न इंग्लिश, ये हमारा मॉडर्न इंग्लिश है। मतलब आजकल की जो इंग्लिश हम बोलते हैं उसमें बजाय कि हम लर्न का यूज़ करें, हम लर्नट का यूज़ ज़्यादा करते हैं। या आप ये सोच लीजिए कि आजकल ये जो प्रोनाउंसिएशन है ये चेंज हो गई है तो हमने इसको ऐसे ही लिखना शुरू कर दिया। तो यहाँ भी आप देख सकते हैं थर्ड फॉर्म भी लर्नट। Now swim जो तैरना होता है, swim swam swum, work worked worked, see saw seen, tell told told, say said said. Well, हम हमेशा ट्रांसलेट करते हैं तो जो ट्रांसलेशन की स्पीड है हमारी हिंदी से इंग्लिश में, वो हमें धीरे धीरे फास्ट करनी है और जैसे ही हम इन चीज़ों को याद कर लेंगे 30 verbs को अच्छे से, वो स्पीड हमारी बढ़ जाएगी और इंग्लिश बोलना हम स्टार्ट कर देंगे। दोस्तों, अब हम देखते हैं अगली 10 verbs. Well, do, did, done, take, took, taken, come, came, come, want, wanted, wanted, call, called, called, look, looked, looked, need, needed, needed, give, Gave, given, feel, felt, felt, begin, began, begin. Well, आप सब प्लीज़ पेन एंड पेपर लेके बैठिए और इन सबको आप नोट कर सकते हैं और आप इस चीज़ को अच्छे से समझना सीखिए कि जब भी हम इंग्लिश में बोलना शुरू करते हैं हम सिर्फ इन वर्ड से ही बोलने की शुरुआत कर सकते हैं। वेल, आपने सुना होगा जब आप स्कूल में जाते हैं, good morning, good evening, yes ma'am, no ma'am, इसके लिए आपको इंग्लिश सीखने की ज़रूरत नहीं पड़ती। मैम को देखते ही आपको पता है कि मैम को ग्रीट करना है, क्लास में सब खड़े होते हैं, तो मैम जब कहती है कि stand up all of you तो आप खड़े हो जाते हैं। तो इंग्लिश आपके अंदर कहीं ना कहीं शुरुआत से होती है, लेकिन आपको बोलने में दिक्कत सिर्फ इस वजह से होती है कि आपको ये जो कॉमन verbs हैं इनको एक्सप्रेस करते हुए आपको डिफ़िकल्टी महसूस होती है कि हम कैसे अपने आप को एक्सप्रेस करें। तो हर इमोशन के लिए एक वर्ब बनी हुई है, लेकिन बहुत ज़्यादा verbs हैं, उनको सीखने में टाइम लगेगा, लेकिन ये कॉमन verbs एक बार आप सीख लेंगे तो आप में इंग्लिश बोलने की सेंस आ जाएगी, एक कॉन्फिडेंस आ जाएगा और उसके बाद बची हुई चीज़ें सीखने में आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो अब हम सीखते हैं अगली बची हुई लास्ट टेन verbs. तो last but not the least ये हमारी बची हुई दस verbs हैं। स्पीक बोलना, spoke, spoken, hear, heard, heard, run, ran, run, bring, brought, brought, buy, bought, bought, teach, taught, taught, remember, remembered, remembered, pay, paid, paid, forgive, forgave, forgiven, forget, forgot, forgotten. Well दोस्तों, ये 30 verbs प्लीज़ याद रखिए, इनको लिख लीजिए, बार बार याद कीजिए और अगली वीडियोस में हम ये देखेंगे कि कैसे हम इन verbs के हेल्प से अच्छे और बहुत बढ़िया सेंटेंसेस बना पाते हैं और एक सेंटेंस बनाने के लिए और हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। तो बने रहिए मेरे साथ Spoken English course में। मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं प्लीज़ शेयर कीजिए इन्हें अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी सीख सकें और मुझे भी मोटिवेशन मिल सके। अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन है या क्वेरी है, आप कमेंट बॉक्स में अपनी क्वेरीज लिख सकते हैं और मैं हर क्वेरी का रिप्लाई करूंगा। That's my promise. So thank you for your time. Stay healthy, stay fit, bye bye, take care.